काला साया पार कर ही रही ही होती है कि अचानक एक बहुत गंदी सी बास पूरे घर में फैल जाती है ये पड़ोसी ना हमारे थोड़े अलग से हैं कहां हम शा काहारी और ये मास बच्छी खाने वाले छोड़ तु ध्यान मत दे और ग्रह प्रवेश कर और हा बहु अपनी सास की एक बात हमेशा याद रखना इन पड़ोसियों से तो कभी बात नहीं करेगी अच्छे लोग नहीं है ये अपनी सास की ये बात मानेगी ना बेटा हाँ मा जो आपकी मरसी मैं उनसे बात नहीं करूंगी अगले दिन प्रिया आपनी पहली रसोई बनाने रसोई घर में जाती है ये छोकी बास तो नात में जा रही है एक काम करती हो खिडकी खोल देती हूं प्रिया खिडकी खोलने जाती है इतने जाले लगता है इस खिडकी को कभी खोला ही नहीं गया पर ऐसा क्यों ओम नॉन वेज की स्मेल आती होगी ना दो मिनिट के लिए खोल लेती हूं फिर पढ़ती है जहां एक लड़की खड़ी होती है हाथों में मैंदी लाल रंगी साड़ी बिल्कुल सची-धजी मानो प्रिया की तरह ही वो भी नई नवेली पखू हो वो प्रिया को देख कर मुसकराती है ये भगवान माने तो इन से बात करने को मना किया था प्रिया फोरन ही खिड़की बंद कर दीती है और तवे पर चड़े रूटी की और देखने लगती है पर वहां रूटी ना होकर मचली पड़ी होती है यह क्या पहली ही रसुई में इतनी बड़ी गलती है भगवाद अब मैं क्या करूँ ब्रिया बहुत डर जाती है और फॉरन रसुई की सफाय करने और फिर सभी के लिए खाना बनाने लग जाती है जब वो सब को खाना परुस्ती है सब तो चीक है मैं बेकार में चिंता कर रही थी हे भगवाद ऐसे ही पास अपनी कृपा बनाए रखना रात की बात जब सब सू रहे होते हैं तब प्रिया को पायल की आवास सुनाई तब ही उसे बच्चे के रोने की आवास आती है प्रिया छट पर जाती है तो क्या देखती है वही लाल साडी वाली लड़की अपनी गोद में एक नवजात बच्चे को घुमा घुमा कर सुला रही है तब भी प्रिया की नजर उसके पेट पर पड़ती है ओ गाड़ यह तो की गोद में आने को छट पटाने लगता है दोनों घर अगर बगल में बने होने के कारण प्रिया उस बच्चे को गोद में ले लेती है प्रिया के पास आती ही वह सो जाता है बच्चे का वुस पर्ष रात भर प्रिया भूलनी ही पाती है और अगली सुबह वो छट पर प्रिया को खिला भी लेना शाम को जब घर पर कोई नहीं रहता बच्चे से मिलने के लिए प्रिया छिपकर अपनी पडोसन के खर चली जाती है और कुछ देर बच्चे को खिला कर वापस लौटाती है इसके कुछ दिन बाद ही प्रिया को पता चलता है कि ममा बनते वाली है ममता की खुशी का ठिकाना नहीं रहता माजी, पता नहीं क्यों उल्टी आ रही है प्रिया भागती हुए वाश्रूम में जाती है तो हारी और लालू की उल्टी करती है उस उल्टी में से कीड़े निकलते है ये क्या? खूल और ये कीड़े मा, मा प्रिया क्या आवाज सुनकर ममता दौड कराती है प्रिया घबरा जाती है और अपने कमरे में जाकर सुचाती है डर के कारण वो इतनी धख जाती है कि उसकी आँख लग जाती है तो मुसे ऐसा लगता है उसके पेट पर मामो कोई बैठा हुआ हो प्रिया के पेट पर एक पांच महिनी की बच्ची बैठी हुई थी जो बुरी तरह जली हुई थी मा तुम ही मुझे लाई ना अपने पेट में मैं तुमारी मा नहीं हूँ काल हुँ तुम मा देखो मैं जल गई बुरी तरह से छे मेने पेट में रहने को भी मुझे नहीं मिला से लादो ना मा बचाओ बचाओ मा, ममता दोड़ कर कमरे में आती है, प्रिया की बाते सुनकर वो सब समझ जाती है तु कहीं बगल वाले घर में तो नहीं जाकर आई ना बहु, मुझे माफ कर तु मैं गई थी मा, उस घर में सब मरे हुए हैं बहु, कई साल पहले इस दिहां उस घर में बहु बन कर आई थी, कुछी दिन में वो एक बच्चे को जनम देने वाली थी, पूरा घर बच्चे के आ कानी की खुशी में खोया था कि एक दिन अचानक उस घर में आग लग लगे सब बुरी तरह जल कर बर गए गौही आज भी दादी बनने का इंतजार कर रही है और इसलिए स्नीहा ने अपना अजन्मा बच्चा तुम्हारी कोक में डाल दिया ममता ये कह रही होती है के बीचे से उसके पैरों को इस बच्चा पकड़ लेता है दादी-दादी मा इस नीहां की गोद में यही बच्चा था ये बच्चा कौन है फिर तेरी मोट है तेरी भी दादी जिस जिसका मम्ता को डर था वही हो गया मम्ता निवास के उपर मौद ने जादर बिछा दी थी प्रिया का पेट ऐसे बढ़ जाता है मानों नौ मेने का हो दो हाथ उसकी पेट से बहा निकलते हैं बहु, संतोष को फोन कर, किसी पंडिजी को बुला बहु प्रिया का पती भागता हुआ कराता है ये तो होना ही था मा तेरा बाप तेरे सामने आ गया तो तु से नहीं पा रही है इसने हाँ घर में आग लगी नहीं थी माने लगाई थी प्रोपर्टी की लाड़श में और मों बच्चा मेरी पहली पत्नी का बच्चा है मेरा बेटा जो कि उस आग की चपेट का शिकार हो गया था मैंने तुम से ये सब मा के कहने पर छुपाया था मुझे माफ कर दो प्रिया तुम तुम अगर चाहो तो यहां से जा सकती हो मैं तुम्हें किसी भी बंदन में रखना नहीं चाहता मेरी शादी हुई है आपसे मैं आपको छोड़ नहीं सकती पर उससे पहले हमें इस निहा उसकी मा और बच्चे की आत्मा की शांती करवानी होगी संतोश और ममता गौरी की घर जाते हैं अंदर सब कुछ जला हुआ होता है जमेन पर जली हुई लाशें पिक्री हुई थी ममता रो रो कर अपनी करनी की माफी गौरी से मांगती है प्रियास निहा की घर वालों का अंतिम संसकार करवा दीती है और ममता निवास फिर से आत्माओं के साय से मुक्त हो जाता है आत्माची ता हुआ हुआ है अरुम जल ए?